नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है। आज का वीडियो हर एक उस स्टूडेंट के लिए स्पेशल होने वाला है जो अभी डरा हुआ है कि Competition कितना रहने वाला है। आज का वीडियो हर एक उस स्टूडेंट के लिए रहने वाला है जो ये सोच रहा है कि वैकेंसी बहुत कम है, क्या मुझे तैयारी करनी चाहिए, क्या मुझे फॉर्म भरना चाहिए, क्या मेरा सिलेक्शन हो पाएगा। आज का वीडियो हर एक उस स्टूडेंट के लिए होने वाला है जो खुद को डीमोटिवेट किए हुए बैठा हुआ है कि वो तैयारी नहीं करने का उसका मन कर रहा है, ना फॉर्म भरने का मन कर रहा है। क्यों? क्योंकि यूट्यूब पर पहले बहुत बड़ी हाइप बना दी गई थी, जो बड़े-बड़े टीचर्स हैं उनके द्वारा भी, यूट्यूबर्स के द्वारा भी, सभी के द्वारा कि वैकेंसी सत्तर हजार आएगी, अस्सी हजार आएगी, पचास लाख आएगी, ठीक है। बहुत ज्यादा हाइप बना दी गई थी कि इतनी वैकेंसी है वो आपकी आने वाली है। तो एक चिंता में है कि क्या इस बार कुछ हो पाएगा मेरा। मैं आज आपको एक रियलिटी चेक देने वाला हूं। देखिए, वैसे तो आप पढ़ नहीं रहे, वैसे आप डिमोटिवेट हो, टाइम वेस्ट तो कर ही रहे होगे, रील्स वगैरह देख रहे होगे। इस वीडियो को देख लेना, इस वीडियो में मैं आपको पूरी की पूरी सच्चाई बता दूंगा। इस बात को नोट कर लेना, इसके बाद आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा, कोई भी वीडियो देखने के लिए आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। जैसे मैंने इसमें लिखा हुआ है कि इस बार Competition कितना, सबसे ज्यादा स्टूडेंट तो यही सोच रहे हैं कि सिलेक्शन लेना आसान है या हार्ड हो गया है, क्योंकि वैकेंसी है वो अस्सी हजार बोली गई थी और कितनी आ रही है, अभी तो छब्बीस हजार वैकेंसी ही आई है। तो सबसे पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं आपको, कुछ आंकड़े दिखा देता हूं, ठीक है। पहले आंकड़े दिखा देता हूं। देखिए, मैं एक बात बोल रहा हूं, ये वीडियो देखने का नहीं है, ये वीडियो समझने का है, ठीक है। तो बाकी जगह भी टाइम वेस्ट करते हो ना, बस थोड़ा समय यहां पर दे देना, आपको बहुत कुछ जानकारी यहां पर मिल जाएगी। अगर देखिए, मैं यहां पर दो हज़ार पंद्रह की बात करूंगा, दो हज़ार अठारह की बात करूंगा। सबसे पहले इनके बारे में हम बात कर लेते हैं, क्योंकि इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है। देखिए, पहले क्या है कि दो हज़ार पंद्रह में वैकेंसी आई थी तिरसठ हजार प्लस, और ये दो हज़ार अठारह में वैकेंसी आई थी अट्ठावन हजार प्लस, जिसको बाद में साठ हजार प्लस कर दिया गया था, साठ हजार समथिंग थी। इसमें स्टूडेंट ने फॉर्म भरा था, चौसठ लाख स्टूडेंट है जिन्होंने फॉर्म भरा था, और जिसमें से बावन लाख स्टूडेंट इसमें से फॉर्म भरा था दो हज़ार अठारह में, ठीक है। दो हज़ार पंद्रह का अलग चीज थी, ये अलग है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बस आपको बताना था। इसके बाद है दो हज़ार अठारह के बाद SSC GD का सारा सिनेरियो है वो चेंज हुआ है।
और इसमें क्या हुआ कि बावन लाख स्टूडेंट ने फॉर्म भरा और अट्ठावन हजार वैकेंसी थी। कट ऑफ काफी अच्छी गई। उसके बाद स्टूडेंट को लगने लगा कि ये SSC GD है ना, वो बड़ी खतरनाक हो गई है, ठीक है। तो स्टूडेंट इसके प्रति थोड़े कम हो गए कि भाई SSC GD अपने बस की बात नहीं है। तो उन्होंने देखिए क्या है कि 30 लाख स्टूडेंट ने ही पेपर दिया, फॉर्म भरा कितने, बावन लाख, पेपर देने गए कितने, 30 लाख। ये आंकड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कितने देने गए, 30 लाख देने गए। यहां पर 64 लाख थे, पेपर कितने लोगों ने दिया, जो फिजिकल वगैरह दिया कितने, 38 लाख लोगों ने। ओके, ये बात क्लियर हो गई। अब ये तो आपको समझ में आ गया, थोड़ा सा समझ में आ गया। बस मेन मुद्दा कहां से शुरू होता है अपना, ये होता है भाई 2021-22 से। वो तो बोलोगे सर जी पुरानी बात होगी उसके बारे में, बस मेरे को एक बार दिखाना था ताकि आपको कुछ लगे। अब देखो यहां से हम बात करते हैं 2021 से। 2021 में 25,000 प्लस वैकेंसी आई, ठीक है, 25,000 ही मान लो कि 25,000 वैकेंसी आई, और इसके लिए जो फॉर्म भरे गए वो भरे गए 71 लाख, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसी वैकेंसी थी जो हर कोई स्टूडेंट है इसका इंतजार कर रहा था कि भाई इस बार फौज में लगना है, क्योंकि ये टाइम वो था, कोरोना के बाद का टाइम था। तो इसमें क्या हुआ था कि सभी घर पे बैठे हुए थे, कुछ करने को था नहीं, बस फॉर्म भरने का था, क्योंकि मोस्टली में तो फ्री होती है फीस, 10वीं पास था तो सभी ने भर दिया। तो ये आंकड़ा 71 लाख चला गया, और जिसको देख के स्टूडेंट घबरा गए कि अब तो पता नहीं Competition कितना ज्यादा बढ़ गया है, कि वैकेंसी है वो पहले से आधे से भी कम हो गई, लेकिन स्टूडेंट इतने बढ़ गए, इतने बढ़ गए, ठीक है, <coughs> सॉरी, कि 71 लाख हो गए, ठीक है। अब एक चीज बताता हूं, फिर ये वैकेंसी 2022 में दोबारा आई, इसमें वैकेंसी निकाली गई चौबीस हजार, चौबीस हजार। भाई 25,000 और 24,000 में कोई फर्क लग रहा है? नहीं लग रहा भाई, हजार का ही तो फर्क है, कोई फर्क नहीं है ना। तो सभी ने सोचा था, जितने भी टीचर्स पढ़ाते हैं ना, आज चाहे कोई भी मना कर दे, पुराना वीडियो सभी का अवेलेबल है यूट्यूब पर, चेक कर लेना। सभी ने सोचा था कि 1 करोड़ फॉर्म भरे जाएंगे। सभी ने इस बात को सोचा था कि पिछली वैकेंसी में जब 71 लाख थे, इस बार 1 करोड़ फॉर्म भरे जाएंगे, सभी ने बोला था, ठीक है। मैंने भी बोला था, बाकी जो और टीचर्स हैं सभी ने भी बोला था कि 1 करोड़ फॉर्म भरे जाएंगे, इसको देखा जा रहा था। क्यों? क्योंकि भाई 71 लाख तो इसी में भरे गए थे, और हर साल क्या है, हर साल स्टूडेंट है 15 से 20 लाख स्टूडेंट तो वैसे ही पास हो जाते हैं, तो अगर उनको भी जोड़ लिया जाए तो ये हो गया। फिर क्या हो रहा था, इसी समय पे क्या हुआ था कि भाई जो अपना ये जो अग्निवीर वाला है ना, वो सिस्टम आ गया था, तो जो नेवी एयरफोर्स की तैयारी करते हैं, आर्मी की तैयारी करते हैं, उनका लक्ष्य भी यही बनना था कि SSC GD बन रहा है, इस वजह से सभी ने ये बताया था। ठीक है, ये बहुत बड़ा रीजन था। साथ में क्या है कि दो तीन साल की इसमें छूट भी दी गई थी, तो यहां पर जो ओवरेज हो रहे थे ना, उन्होंने भी यहां पर फॉर्म भरा था। ठीक है, तो ये बहुत बड़ा कारण था कि सोच रहे थे एक करोड़ फॉर्म भरे जाएंगे, लेकिन यहां पर फॉर्म कितने भरे गए, चौवन लाख। लेकिन ये बदलाव कैसे आया इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। ये रीजन है, इसको समझोगे ना इस रीजन को, तभी आपको लगेगा कि हाँ सर ये तो बड़ी अच्छी बात बता दी, इतनी बात तो सभी बताते हैं। ठीक है, कोई भी इसके ऊपर वीडियो बनाएगा ना, इतनी बात तो सभी बताएगा, क्योंकि ये तो नॉर्मल बात है, सभी को पता है, सभी बताएंगे। अब मैं एक चीज बताता हूं, ये फॉर्म है वो चौवन लाख क्यों भरे गए इकहत्तर लाख से? यहां पर तो बल्कि छूट भी दी गई थी, यहां पर तो बहुत सारे स्टूडेंट भी थे, फिर भी ये फॉर्म क्यों हुए, कम क्यों हुए? इसके पहला रीजन था यूट्यूबर्स की देन थी। जो यूट्यूब पे टीचर्स पढ़ाते हैं ना, उन सभी की देन थी, हम सभी टीचर्स की देन थी। ये कम कैसे कर दी हम सभी ने पता है, हम सभी ने बोलने लग गए कि भाई सत्तर हजार वैकेंसी आएंगी, अड़सठ हजार वैकेंसी आएंगी। डेली वीडियो बनते थे, हर टीचर बनाता था ये वीडियो कि आज अस्सी हजार वैकेंसी आ रही है, आज पैंसठ हजार आ रही है, आज सिक्सटी नाइन थाउजेंड आ रही है। किसी भी अखबार की कटिंग दिखाई और बोल दिया। ठीक है, तो स्टूडेंट हो गए कि भाई इस बार तो मजा आ जाएगा। लेकिन जैसे ही वैकेंसी निकाली, एसएससी ने चौबीस हजार निकाल दी। उसके बाद जो स्टूडेंट आसमान में चढ़ रहे थे ना कि इतनी वैकेंसी आएगी इस बार तो फोड़ देंगे, थोड़ी तैयारी में कर लेंगे, जो थोड़ी तैयारी वाले थे ना वो धड़ाम दे गिर गए कि भाई अब अपने बस की बात नहीं है, अब तो अपना कुछ नहीं चलने वाला, क्योंकि वैकेंसी है। यहां पर Cut off उन्होंने देख ली थी कि भाई अच्छी खासी Cut off जाती। जो कुछ स्टेट है ना, जैसे हरियाणा हो गया, यूपी हो गया, बिहार हो गया, राजस्थान हो गया, एमपी हो गया, दिल्ली हो गया, यहां पर ही स्टूडेंट ज्यादा फॉर्म भरते हैं और यहां पर Cut off काफी ज्यादा जाती है। अस्सी नब्बे परसेंट की तैयारी करते हो तब जाके सिलेक्शन होता है। तो वो गिर गए कि अब अब अपने बस की बात नहीं है। ये सबसे बड़ा रीजन रहा था। सबसे बड़ा रीजन क्या रहा था, ये रहा था। लेकिन मैं एक बात बताता हूं, इसमें सबसे बड़ी भूमिका किसने निभाई थी? यूट्यूब पे जो टीचर्स पढ़ाते हैं उन्होंने। उन्होंने गलत किया सही किया ये तो आप डिसाइड कर लेना, मैं नहीं बोलूंगा, ठीक है। लेकिन मेन रीजन यही था। और इस बार क्या हो रहा है, इस बार भी यही हो रहा है, इस बार भी यही हो रहा है मेरे दोस्तों, इस बात को नोट कर लेना। और ये फिर वैकेंसी क्या हुई, यहां पर स्टूडेंट का क्या फायदा हुआ कि चौबीस हजार वैकेंसी आई, उसके बाद बाद में बढ़ा के इसको पचास हजार कर दिया गया। क्योंकि एसएससी पहले क्या होता था कि बहुत कम कभी कभार वैकेंसी बढ़ाती थी, और बढ़ाती भी थी तो हजार पांच सौ बढ़ा देती थी।
ठीक है। लेकिन पिछले कुछ सालों में क्या हुआ है कि वो कोई भी एग्जाम हो, चाहे सीजीएल का हो, सीपीओ का हो, कोई भी एसएससी का एग्जाम हो, स्टार्टिंग में एक बार वो निकाल देती है कि भाई मुझे वैकेंसी निकालनी है, चलो निकाल देता हूं क्योंकि मैंने डेट दी हुई है, इस पे जितनी भी मुझे दिखाई दे रही है बाद में मैं बढ़ा लूंगी, ऐसे करती थी। तो चौबीस हजार से उन्होंने डायरेक्ट पचास हजार कर दी और ये बहुत बढ़ाती है, ठीक है। अब ये कल्चर रहा है। अब जैसे ही छब्बीस हजार वैकेंसी आई, इस बार भी देख लो आप कहीं पे भी पूरे यूट्यूब पे देखोगे ना, मैं देखिए दो हज़ार इक्कीस में भी मैंने पढ़ाया, दो हज़ार बाईस में भी मैंने पढ़ाया, बहुत सारे स्टूडेंट के सिलेक्शन हमने करवाए हैं, तो मुझे पता है सारी चीजों का, ठीक है। हम सभी सारी चीजें देखते रहते हैं, एक टीचर होने के नाते, एक यूट्यूबर होने के नाते। इस बार दो हज़ार चौबीस में स्टूडेंट ज्यादा डिमोटिवेट है। इस बार स्टूडेंट क्या है, पढ़ने के प्रति कम, उनके पास मोटिवेशन नहीं है। यानी कि जो इस बार मैं समझता हूं कि चौवन लाख स्टूडेंट पिछली बार थे ना, इस बार और भी कम होने वाले हैं। रीजन क्या है? रीजन फिर से वही है, हमारे यूट्यूबर भाई, ठीक है, इन्होंने फिर से हाइप बना दी कि भाई इतनी तो वैकेंसी उसमें खाली है। कम से कम एक साल से ये चीज चलती हुई आ रही है और लोगों के दिमाग में क्या सेट हो गया, ठीक है, दिमाग में, माइंड में क्या सेट हो गया कि वैकेंसी कम से कम पचास हजार आएंगी, सत्तर अस्सी हजार तक आएगी। आपको पता है ना चौरासी हजार कितने दिन चला था, एक लाख दस हजार कितने दिन चला था, ठीक है, और भी बहुत सारी चली थी, ठीक है। अब जो बताने वाला हूं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये तो था कि बस आपको समझा सकूं, अब समझ गए, जो स्टूडेंट समझ गया इससे आगे की वीडियो वही देखेगा, जो नहीं समझा ना ये चीजों को वो भाग जाएगा, मुझे पता है, ठीक है। इतना एक्सपीरियंस है, इतनी सारी चीजें जानते हैं तो पता है कि वो भाग जाएंगे, लेकिन जो समझ गया वो आगे की वीडियो देखेगा और वो उसके काम आएगी भाई, ठीक है, वही काम आएगी। क्योंकि बोला जाता है कि अधूरा ज्ञान है वो तो अज्ञानी से भी खराब है, तो अधूरा ज्ञान नहीं होना चाहिए। इस बार क्या है, छब्बीस हजार वैकेंसी निकाली है। एक बात बताओ, सीआरपीएफ की बात कर लेते हैं चलो, कि सीआरपीएफ की बहुत कम वैकेंसी आपको देखने के लिए मिली है, लेकिन आपको क्या पता था कि सीआरपीएफ में एक लाख प्लस वैकेंसीज खाली है, लेकिन वो डायरेक्ट एकदम से तो नहीं निकाल सकते, एक साथ नहीं निकाल सकते। जो इन्होंने पहले डिसाइड किया हुआ था तो वो उन्होंने छब्बीस हजार निकाल दी, इसके बाद ये बढ़ाएंगे। और अगर मान लो कुछ स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट होते हैं ना जो स्ट्रिक्ट होते हैं, सर जी नहीं बढ़ाया तो उनका भी जवाब देता हूं। अगर मान लो जो स्टूडेंट ये सोचते हैं ना, जो नेगेटिव ही लेके चलते हैं कि सर जी बढ़ाएंगे नहीं, चलो आपके मान लेते हैं बढ़ाएंगे नहीं, लेकिन एक बात नोट कर लो, जैसे ही ये वैकेंसी का पेपर होगा उसके चार से पांच महीने के बाद दूसरी वैकेंसी आ जाएगी। तो इसमें छब्बीस हजार दी है ना, अगली में पच्चीस हजार तो देंगे ही देंगे कम से कम।
जितनी वैकेंसीज का ट्रेंड चल रहा है कम से कम का पच्चीस हजार तो देंगे, इससे इससे नीचे तो SSC GD में होता ही नहीं है, ठीक है, इससे नीचे होगा तो SSC GD कुछ नहीं है फिर तो, इतनी तो देंगे। अब इन दोनों को ही जोड़ लो, पचास हजार की तैयारी एक साथ कर सकते हो। अगर इसमें बढ़ाएंगे, क्योंकि वैकेंसी बहुत ज्यादा खाली है, ठीक है, बहुत ज्यादा खाली है, आपके आसपास कोई भी फौजी लगा हुआ है ना, फौजी भाई बहन लगे हुए हैं, उनसे पूछ के देखना कितनी वैकेंसी खाली है। एकदम से नहीं भरेंगे, थोड़ी थोड़ी भरेंगे, तभी तो ये 2024 में भी निकाली है उन्होंने, 2025 की भी निकाली है, क्योंकि ट्रेनिंग वगैरह सब कुछ देखना पड़ता है उनको, ठीक है। तो समझ रहे हो, तो अगर मान लो ये भी नहीं बढ़ेंगी तो ये दो तो है ना आपके पास वैकेंसी, 24 और 25 वाली, एक तैयारी में दोनों होगी। अगर सोचते हो बाद वाले की तैयारी कर लूंगा, अरे जब तू अभी वाले की तैयारी नहीं कर रहा, बाद वाले की कहां करेगा? जब, जब अगर तेरे में अभी से मोटिवेशन नहीं है, जब पता है कि एक तैयारी में दोनों कर सकता है, पहली में बाई चांस रह गया तो दूसरी में कर लेगा, लेकिन दूसरी के लिए तैयारी करेगा उसमें बाई चांस रह गया, फिर क्या करेगा तू? कुछ नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो क्या करना है कि भाई तैयारी करनी है ना, लगना है, फौजी बनना है, अपने जीवन को बदलना है, अपने माता पिता के जीवन को बदलना है, डिसाइड कर लिया कि देश की सेवा करनी है, सरकारी नौकरी लेनी है, जो भी मुझे बोलते हैं उनको जवाब देना है, तो फिर अभी से तैयारी कर तू, तभी तू दोनों को कवर कर पाएगा। चाहिए छब्बीस हजार वैकेंसियां ना बढ़ाएं, लेकिन दो वैकेंसी हैं, कुल मिला के पचास हजार हो जाती हैं। इतना तो तेरे अंदर दिमाग है भाई, तूने ट्वेल्थ कर रखी है तभी तो अठारह प्लस का हुआ है। अरे ट्वेल्थ नहीं कर रखी, दसवीं तो पास कर रखी है, अठारह प्लस का हो चुका है। देश संभालने की जिम्मा, जिम्मेदारी दे दी जाती है अठारह साल वालों को, ठीक है। तू अपना खुद का ये डिसीजन नहीं ले पा रहा कि मुझे पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए। पता है ये चीज क्यों हो रही है? क्योंकि मैं कुछ दिनों से देख रहा हूं बहुत सारे स्टूडेंट एक ही लगा रखे हैं कि एसएससी ने दिल तोड़ दिया, एसएससी ने वो कर दिया, आप तो कुछ करने का मन ही नहीं करता। अरे कोई कोई किसी का दिल नहीं तोड़ता, ठीक है। आप जिससे प्यार करते हो ना वो भी आपको छोड़ के चला जाता है ना, फिर भी आपको जिंदगी जीनी पड़ेगी। तो एसएससी ने वैकेंसी नहीं दी तो क्या आप लड़ोगे एसएससी से? कुछ नहीं कर सकते एसएससी का। और अगर उसको लड़ने के चक्कर में आओगे ना तो अपना जीवन और बर्बाद कर लोगे। तो आपको क्या करना है, सिर्फ पढ़ाई कर सकते हो, पढ़ाई करके चेंज कर सकते हो। भाई मान लो कि इसमें नहीं हुआ, मैं मानता हूं कि नहीं हुआ, मान लो, ठीक है, अगली तो है, अगली तो है, लेकिन इसी में तैयारी नहीं करोगे फिर अगली के क्या खाक करोगे यार, ठीक है। और ये Vacancy Increase होगी, ये मैं आपको बता, बताता हूं, वादा करता हूं आपसे, जरूर होगी, ठीक है, जरूर होगी, क्योंकि वैकेंसी काफी ज्यादा खाली है। और ये अगर इससे भी नहीं समझ रहे ना, फिर कभी समझ नहीं सकता।
ठीक है, यूट्यूब पर बहुत कम टीचर भी आपको मिलेंगे जो मानेंगे कि हमने उस समय गलतियां की थी, जो अपनी गलतियों को मानेंगे कि हमारी गलतियों की वजह से स्टूडेंट कम हुए थे। और भाई ये स्टूडेंट कम हुए थे ना, ये भीड़ ही कम हुई थी। पढ़ने वाला स्टूडेंट है ना, जिसका सपना है, जिसका लक्ष्य है कि मुझे जॉब लेनी है, मुझे अपने परिवार का जीवन बदलना है, खुद का जीवन बदलना है, वो इन चीजों से नहीं भटकता। जो पुराने वाले स्टूडेंट है ना, 2022 में रह गए थे, एक नंबर से, दो नंबर से, तीन नंबर से, उन, उनसे पूछ के देखना, वो अभी इसमें लगे हुए हैं, वो इन पे फोकस ही नहीं कर रहे। मैंने एक वीडियो बना के समझाया था कि समझ जाओ कि यूट्यूब पर सारी चीजें क्या होती हैं, फिर भी आप नहीं समझते। ठीक है, <coughs> सॉरी, तबीयत खराब थी, वीडियो बनाना नहीं चाहता था, लेकिन क्या है कि देख रहा हूं डेली की यही कमेंट आता है, ये डेली यही कमेंट आता है। तो फिर अगर अब भी जीवन बदलने की नहीं सोचोगे ना, यहां पर यहां पर पचास हजार मान लो, इन दोनों को जोड़ लो यार, ठीक है, पचास हजार आ रही है। और जो कुछ स्टेट मैंने बताई है ना, इनके अलावा बाकी स्टेट वाले हैं ना, वो तो क्या है कि आपके तो कम नंबर की तैयारी करनी पड़ती है। ऐसा मौका कोई और वैकेंसी में नहीं मिलेगा। अगर आप पश्चिम बंगाल से हो, आप आसाम से हो, खुद की जो वैकेंसी निकलेगी ना आपकी कोई स्टेट लेवल की, उनमें इतना वो नहीं होता, आराम से कर सकते हो। पिछली बार कितने पश्चिम बंगाल से हमारे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, कितने आसाम से हुए हैं, जम्मू कश्मीर से कितने हुए हैं, ठीक है। तो अगर आप इन राज्य से हो ना, अरुणाचल प्रदेश से कितने स्टूडेंट का हमने सिलेक्शन करवाया है, और हमने क्या बाकी स्टूडेंट जो पढ़ते थे उन सभी का हुआ है, तो अगर उनसे भी बिलोंग करते हो ना, बहुत कम Cut off जाती है, ठीक है। अरे ये हरियाणा वाले, ये राजस्थान वाले, यूपी वाले इतने इतना पढ़ रहे हैं, आप क्या इतना भी नहीं पढ़ सकते? मैं पता है क्यों बोल रहा हूं, एक बड़ा भाई होने के नाते, वरना आप, आप भी जानते हो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फर्क आपको पड़ेगा, ठीक है, आपको पड़ेगा। बाकी तो क्या है कि बाकी सारी चीजें चलती रहेंगी, लेकिन फिर याद करोगे एक दिन, ये बात याद रख लेना कि हाँ वो आया था, उसने बोला था, ठीक है। जब ये समय निकल जाएगा ना, फिर याद करोगे कि वो सर थे, बहती हवा सा था वो, छूके हमारे, जो भी सॉन्ग था, ऐसे गाना गाओगे फिर कि सर की बात मान लेते तो सही हो रहता। आपके लिए रीजनिंग पढ़ा रहा हूं, क्यों? मैथ पढ़ा रहा हूं, क्यों? अपने लिए पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल सही बात है कि खुद के लिए पढ़ा रहा हूं कि लोगों तक मैं पहुंचूं, जितना मैं चाहता हूं कि मैं देश के हर कोने तक पहुंचूं, उसके लिए मैं मेहनत कर रहा हूं, कर रहा हूं ना। लेकिन साथ में मेरा यह भी फर्ज बनता है कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो आपको गाइड करूं, आपको मोटिवेट करूं जब भी आप डिमोटिवेट हो। कुछ स्टूडेंट बोलते रहते हैं सर जी मोटिवेशन वीडियो चाहिए। भाई अपने माँ बाप का चेहरा देख लो, अपनी जो कंडीशन है ना आसपास की वो देख लो, ठीक है। अभी माता पिता की जो आप वो बोला जाता है ना कि अभी तो पिताजी की जेब से खर्ची चल रही है, जो गाड़ी है ना वो पिताजी चला रहे हैं। जिस दिन आप उसका हैंडल पकड़ोगे ना, जब आपको पता चलेगा कि गाड़ी कैसे चलती है, वो तेल भी मांगती है, वो सर्विस भी मांगती है।
तब आपको पता चलेगा, तब समझ में आएगी, फिर कुछ नहीं रहता, फिर रोने के सिवा कुछ नहीं रहता। जीवन में मौका बार बार नहीं मिलता। काफी मोटिवेशन हो गया, काफी मैंने बोल दिया है, ठीक है। अगर किसी को बुरा लगा तो भाई माफी चाहूंगा हाथ जोड़ के, ठीक है। मेरा कोई इंटेंशन नहीं था कि आपको बुरा लगना चाहिए, मेरा सिर्फ यही इंटेंशन था कि जो अभी निठल्ले बैठे हुए हैं कि फॉर्म नहीं भर रहे, ये नहीं भर रहे, भर दो, ठीक है, फॉर्म भर दो। ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूं तो मुझसे ही पढ़ो, जहां से भी आपको अच्छा लगता है, जहां से भी आपको समझ में आता है वहां से पढ़ो, लेकिन पढ़ो और सिलेक्शन लो बस, ठीक है। और बस यही कहना था। और जो भी आपके आसपास के भाई बहन है ना, उन सभी के साथ शेयर कर देना, क्योंकि पता है कि आपके दोस्त नहीं पढ़ रहा ना, वो बोलेगा यार मैं ही नहीं पढ़ रहा, इतनी वैकेंसी में हो ही नहीं सकता, उसका ही नहीं हुआ था, वो कितना होशियार था तुझे पता है, वो ट्वेल्थ में है ना स्टेट टॉपर था, ठीक है, वो है ना टेंथ में इतने नंबर आए थे, उसकी इतनी परसेंटेज बनी थी, उसका ही नहीं हुआ, इतनी वैकेंसी थी तब, अब क्या होगा या अब तो कुछ भी वैकेंसी नहीं है। ऐसे डिमोटिवेट करेंगे तो उनके पास भी भेज दो ताकि वो भी मोटिवेट होकर फॉर्म भर दें। और जो फॉर्म भरते हैं ना, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। मैं फॉर्म भरने के लिए बोल रहा हूँ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी, फिर तैयारी करना अपने आप लग जाओगे, ठीक है। तो बाय बाय, टेक केयर। और भाई अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना पढ़ने के लिए, ठीक है, वैसे नहीं, पढ़ने के लिए है, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.